हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है trail of the green blazer. आज की वीडियो में हम इस स्टोरी की समरी देखेंगे। इस स्टोरी में दो main characters हैं, green blazer and Raju. Green blazer का नाम जो पूरी स्टोरी में कहीं भी मेंशन नहीं किया गया है और पूरी स्टोरी में से Green Blazer ही बोला गया है। तो स्टोरी की शुरुआत है वो भी Green Blazer से होती है। हम देखते हैं कि Green Blazer है वो नीले आसमान के नीचे बहुत ही कड़ी धूप में मार्केट एरिया में खड़ा हुआ है और वहाँ बहुत और भी लोग हैं जो मार्केट में हमें दिखाई दे रहे हैं। शर्ट्स एंड टर्बन्स पहने हुए जो लोग हैं वो विलेजर्स हैं और जो टाउन्समैन हैं उन्होंने कोट्स एंड कैप्स पहने हैं। जो बैगर्स हैं उनकी जो बॉडीज़ हैं वो बेयर हैं और औरतों ने रंग बिरंगी साड़ियाँ पहनी हुई हैं। अब हर कोई इस पर्सन Green Blazer को नोटिस किए बिना नहीं रह पा रहा है और इसकी appearance से लग रहा है कि ये जो पर्सन है वो बहुत ही रिच पर्सन है। आगे हम देखते हैं कि बाइबल प्रीचर की आवाज़ में हमें जो हेल्थ बैन है उसकी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है, जो कि मलेरिया और ट्यूबरक्लोसिस के बारे में अवेयरनेस फैला रहे हैं। और जैसे ही बाइबल प्रीचर बोलना बंद करता है उसी टाइम हमें पता चलता है कि यहाँ पे एक हेल्थ बैन भी है और उसकी आवाज़ हमें सुनाई देती है। इसके बाद हमारा जो इस स्टोरी का मेन कैरेक्टर है उसे इंट्रोड्यूस किया गया है, Raju, जो कि एक प्रोफेशनली एक चोर है। उसके बारे में बताया गया है, उसकी इंट्रोडक्शन दी गई है कि उसने सिर्फ एक लॉइन क्लॉथ पहन रखा है और एक टर्बन पहन रखी है। उसके अलावा उसकी बॉडी पे और कुछ भी उसने नहीं पहन रखा है और वो Green Blazer को नोटिस किए बिना नहीं रह पाता और वो देख लेता है कि ये बहुत ही रिच पर्सन है और आज के दिन Green Blazer उसका टारगेट है। हम देख रहे हैं कि जो Raju है वो जब भी मार्केट में आता है तो वो अपने जो अलग-अलग है जो भेस बदल कर आता है ताकि कोई भी पर्सन उसे पहचान ना पाए और पुलिस उसे कहीं पकड़ ना ले। और जब वो अब Green Blazer को देखता है तो उसका पीछा करना शुरू कर देता है और आ, कई बार जो Raju है उससे चोरी के वक्त जो कैश नहीं मिलता है, जिससे कि वो बहुत डिसअपॉइंट होता है डिसअपॉइंट होता है और कभी-कभी उसे पेन मिलता है या वॉचेस मिलती हैं, जिसे बेचकर उसे जो ज़्यादा पैसे नहीं मिलते हैं। तो जब भी उसे किसी पर्स में से कैश मिल जाती है तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है। जब भी उसे कैश मिलता है तो वो उस पैसे से स्वीट्स, बुक्स या स्लेट्स है जो वो अपने बच्चों के लिए ख़रीदता है। और उसकी जो वाइफ है उसे नहीं पता कि राजू अभी भी नहीं सुधरा है, वो अभी भी चोरी करता है और इसलिए जब ज़्यादा कैश उसके पास होता है तो वो उसे छुपा कर रखता है या फिर अपनी वाइफ से बोलता है कि उसे कमीशन मिला है और उसकी वाइफ कभी भी उससे कोई क्वेश्चन नहीं करती है कि किस काम के लिए जो उसे कमीशन मिल रहा है। अब जो राजू का पूरा कंसंट्रेशन है आज के दिन वो Green Blazer पर रहता है, वो उसे स्टॉक करना शुरू करता है और उसे इतनी दूरी बनाए रखता है मार्केट एरिया में ताकि उसे उस पर शक ना हो जाए। और इस दौरान वो खुद को मानता है कि वो एक शिकारी है और जो Green Blazer है वो एक टाइगर है। अब वो उसके पीछे पीछे जा रहा है Raju. Green Blazer कोकोनट पीने के लिए एक जगह पे रुकता है और वहाँ पे वो बहुत सारा टाइम है जो लगा देता है और राजू पेशेंटली उसका वेट कर रहा है। और Green Blazer को कोकोनट वाटर पीते हुए देख राजू का भी दिल करता है कि वो भी कोकोनट ले और उसे पिए, पर वो इस बात को अपने दिमाग से निकाल देता है कि ऐसा करने से उसका जो काम है उसमें रुकावट आएगी, वो अपने मन को भटकने नहीं देता। अब Green Blazer का जो थोड़ा टाइम कोकोनट सेलर के साथ आर्ग्यूमेंट चलता है, जिसके बाद उसे वो पे कर देता है और उसके बाद वो एक बैलून सेलर के पास जाता है, जिससे कि वो अपने बेटे के लिए एक बैलून ख़रीदता है। और यहाँ पर भी जो बैलून सेलर के साथ भी वो आर्ग्यूमेंट करता है, तो इससे हमें पता चलता है कि Green Blazer का जो नेचर है वो बहुत ही मीन टाइप का पर्सन है, बहुत ही कंजूस टाइप का पर्सन है। और यहीं से जो राजू है वो जानता है कि जिस लड़के के लिए वो गुब्बारा ले रहा है वो Green Blazer का बेटा है और उसकी वाइफ है जो Green Blazer की, उसकी डेथ हो चुकी है और अगर वो बैलून लेकर नहीं जाएगा तो वो उसका बेटा है वो आ, रोना शुरू कर देगा।
अब राजू उसके पीछे ही चल चलता रहता है Green Blazer के पीछे, और बहुत ही भीड़ भाड़ वाली जगह जब आती है जहाँ पर लोग महात्मा गांधी का जो वैक्स मॉडल देख रहे हैं, वहाँ पर मौका देखकर राजू Green Blazer का जो पर्स है वो चुरा लेता है और वहाँ से भाग जाता है। एक बहुत ही जो सुनसान सी जगह होती है वहाँ पर जाके खड़े हो जाता है और उसके पास में ही एक कुआँ है जिसे अब यूज़ नहीं किया जाता, हालांकि उसमें थोड़ा बहुत पानी होता है पर उसे अब कोई भी यूज़ नहीं करता। तो इसमें से राजू है पूरे पैसे निकाल लेता है और कॉइन्स में उसे टेन रुपीज़ मिलते हैं एंड नोट्स में जो करेंसी नोट्स है वहाँ पे उसे ट्वेंटी रुपीज़ मिलते हैं और कुछ आनाज भी उस पर्स में होते हैं। तो इसे खाली करने के बाद वो इसे कुएं में फेंकने वाला होता है, बट वहीं जो एक ये क्या देखता है राजू कि उस पर्स में एक बैलून है और उसे उस पर्सन की बात याद आ जाती है कि बैलून है जो उस पर्सन ने एक छोटे बच्चे के लिए ख़रीदा है और अगर वो उसे नहीं मिलेगा तो वो रोएगा। अब जो राजू है उस पर्सन को स्टॉक करते हुए उसके नेचर को पहचान चुका है कि इतना रूड पर्सन है और अगर वो बच्चा रोएगा तो ये उसे पीटना शुरू कर देगा और उसे यहीं बच्चे पर तरस आ जाता है और उसके दिमाग में ख्याल आता है कि वो इस पर्स को कुएं में नहीं फेंकेगा बल्कि बैलून इसमें डालकर दोबारा Green Blazer की जो पॉकेट है वो उसमें डाल देगा। अब Green Blazer को पता चल चुका है कि उसका जो पर्स चोरी हो गया है और वो चला रहा है, पर उसमें पूरी भीड़ में उस पर कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है। और राजू कहता है कि आजकल जो लोग हैं वो एक दूसरे के लिए बिल्कुल भी हमदर्दी नहीं रखते हैं, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। और एक मौका देखकर राजू उसका जो पर्स है उसकी पॉकेट में डाल देता है, पर उसकी किस्मत है जो वो थोड़ी ख़राब होती है और इस टाइम पर Green Blazer है वो उसे पकड़ लेता है और चिल्लाना शुरू कर देता है कि उसने एक चोर को पकड़ लिया है। और वहीं भीड़ इकट्ठी हो जाती है और राजू की पिटाई होती है बहुत बुरी तरह से। और मैजिस्ट्रेट के सामने राजू ये बताने की कोशिश कर रहा है कि वो उस टाइम पे चोरी नहीं कर रहा था, जबकि वो पर्स है वो पॉकेट में दोबारा से डाल रहा था और सभी लोग उस पर इस बात के लिए हंसते हैं। और उसकी जो वाइफ है वो भी राजू को बोलती है कि उसने उन्हें बहुत शर्मिंदा किया है लोगों के सामने। पर इस पे राजू को समझ नहीं आता कि उसकी तो इंटेंशंस है जो बुरी नहीं थी, वो तो सिर्फ जो पर्स है उसे दोबारा पॉकेट में डाल रहा था ताकि उस बच्चे को मार ना पड़े। पर राजू की बात किसी को भी समझ में नहीं आती और उसे 18 महीने के लिए जेल में रहना पड़ता है। उसके बाद जब दोबारा राजू जेल से बाहर आता है तो अब उसमें उसने कसम खा ली है कि वो किसी पर भी दया नहीं करेगा और दोबारा कभी जो पर्स है वो दोबारा किसी पॉकेट में डालने के लिए नहीं जाएगा।